तो इससे बनाने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम तेल डालेंगे अब हम इसमें कटा हुआ हरमिज डालेंगे बेगन और आलू एक्ट करेंगे साथ में थोड़ा सा नमक डालेंगे अब हम इसमें हल्दी एट करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे इसे लगबग 5-10 मिनिट तक अच्छे से कोक करेंगे हमारे बेगन आलू पक गए हैं अब हम इसमें टमाटर एक्ट करेंगे साथ में कुछ मसाले डालेंगे मिर्ची पाउडर धनिया पाउडर और इसे अच्छे से कवर्ड कर देंगे इससे आपकी टमाटर जल्दी मेल्ट हो जाएंगे हमारे टमाटर मेल्ट हो गए हैं अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे हमारी बेगन आलू की सब्दी तयार है आपको यह रेसिपी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएगा अब्ली सब्सक्राइब में चनल